हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. तो आज हम बनाएंगे puff khaja. इसको malai khaja, mawa khaja भी कहा जाता है। इसकी एक recipe मैंने परसों ही अपलोड करी थी जो आपको बहुत पसंद आई। इसको बनाने का थोड़ा सा प्रोसीजर डिफरेंट है, ज़रूर ट्राई करिएगा और हमेशा की तरह recipe अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए बनाते हैं puff khaja की आसान सी recipe. तो सबसे पहले चाशनी के लिए मैंने आधा cup लिया था चीनी, आधा cup ऐड कर देंगे पानी। मीडियम फ्लेम पे चला लें ताकि चीनी मेल्ट हो जाए और इसमें एक तेज़ उबाला आने लगे। जैसे ही उबाला आ जाता है तो मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट पका लें ताकि चाशनी अच्छी तरह से गाढ़ी हो जाए। तो आपने इसको sugarsyruo जो होता है ना, ये देखिए हनी की तरह होना चाहिए, थिक होना चाहिए। बस गैस का फ्लेम ऑफ करके साइड में रख दें। दूसरी तरफ मैंने एक cup दूध लिया है। मैं सजेस्ट करूँगी अगर आप गाढ़ा मलाई वाला दूध लेंगे और ऊपर की जो मलाई होती है उसके साथ ही ले लें तो इससे घी भी अच्छी तरह से रिलीज़ होगा और टेस्ट और एनहांस होगा। साथ में ऐड करेंगे कुछ कटे हुए काजू बादाम पिस्ता के पीसेस, एक दो बूंद kevera essence और दो tbsp चीनी। अच्छी तरह से मिक्स कर लें इसको। कुछ टाइम बाद इसमें तेज़ी से उबाला आने लगेगा, ये देखिए ऐसे। तो इसको हाई फ्लेम पे ही मैंने पकाया था क्योंकि पैन काफ़ी चौड़ा है और दो से तीन मिनट में ये बनकर तैयार हो गया था। साइड में जो लग जाता है इसको इस तरह से स्क्रेप करके अंदर ऐड कर लें। ये देखिए अच्छे से गाढ़ा हो गया है। चलाते रहे, आपने इसको छोड़ना नहीं है वरना नीचे लग के ये जल जाएगा और ये बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। जब इस तरह से हो जाए तो बस एक मिनट और पका लिया था। ये देखिए अब हम इसको साइड में रख देंगे। यहाँ पे मैंने दो tbsp desi ghee लिया है, इसमें चार tbsp maida ऐड कर लेंगे। आप चाहें तो कॉर्नफ्लावर या मैदा मिक्स करके भी ऐड कर सकते हैं। इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लें और फिर तेज़ी से फेंट लें तीन से चार मिनट। ये देखिए इस तरह से गाढ़ा हो गया ये और हल्का हो गया। इसको हम साइड में रख देते हैं। एक cup मैंने लिया था मैदा, इसमें आप चाहें तो एक चुटकी नमक शामिल कर सकते हैं और दो tbsp ऐड किया है desi ghee। घी के साथ आटे को अच्छी तरह से रब करते हुए मिक्स कर लें। एक बार ये मिक्स हो जाए तो पानी ऐड करना है और आटा बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं लगाएंगे, मीडियम आटा लगाना है। तो यहाँ देखिए मीडियम सा आटा लग के तैयार है। इसको तकरीबन दस मिनट के लिए हम रेस्ट कर लेते हैं ताकि आटा अच्छी तरह से मूर जाए और फूल कर सेट हो जाए। दस मिनट के बाद मैंने यहाँ पे इसको खोल लिया है। इसको एक बार मसल के चिकना कर ले। एक बड़ा पेड़ा रखा था और एक छोटा पेड़ा काट लिया है। छोटे पेड़े के और दो पेड़े काट लेंगे ऐसे। अब इसको मैंने दो कलर ऐड कर लिया है, जैसे कि रेड और ग्रीन। आप चाहें तो लिक्विड food colour भी ऐड कर सकते हैं। आमतौर पर जो ड्राई food colour होता है ना, थोड़ा सा कड़वा होता है इसका टेस्ट। बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर ले और ये देखिए ये भी तैयार हो गया है। अब यहाँ पर सूखा आटा थोड़ा सा लगा लेंगे इस पर और इसको हमने इस तरह से ओवल बेल लेना है। ये देखिए बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। बस ये तैयार है। इसी तरह से जो लाल वाला मैंने पेड़ा बनाया था उसको भी मैंने ओवल ही बेल लिया है।
जो सफ़ेद वाला बड़ा मोटा पेड़ा है ना, उसको थोड़ा सा मसल ले और फिर उसको आपने इस तरह से लंबा बेल लेना है। ये देखिए जैसे मैं बेल रही हूँ अभी, तो लेंथ वाइज ऐसे लंबा होना चाहिए। इसी के अंदर हम जो रेड और ग्रीन वाला कलर का हमने बनाया वो हम एडजस्ट करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा नीचे पानी लगा लें ताकि इसके ऊपर वो स्टिक हो जाए और फिर हमने ये रेड वाला और फिर ग्रीन वाला इस पर अरेंज कर लेना है। बस ध्यान रहे कि ज़्यादा बाहर नहीं आए किनारों पर से। अब इसके ऊपर जो घी और मैदे का साटा हमने बनाया है वो अच्छी तरह से लगा लेंगे। हर तरफ से लगा ले, कोई जगह रह नहीं जानी चाहिए। एक पतला सा लेयर स्प्रेड कर ले। यहाँ पे मैंने बेलन ले लिया है इस तरह से और ये बेलन के ऊपर ही हम इसको रोल कर लेंगे। आप कोई डंडा या कुछ ऐसी मोटी स्टिक ले ले जिस पे आप उसको अच्छे से रोल कर सके। बाकी का जो आगे बच जाएगा उसको फिर से आपने पतला बेलते जाना है। उसके ऊपर भी मैंने साटा लगा लिया है और इसको मैं धीरे से लपेट रही हूँ इस तरह से। तो पूरा ही मैंने बेल कर उस पर साटा लगा के उसको इस तरह से रोल कर लिया है। इसको फ्रिज में नहीं रखना आपने, इंस्टेंट ही इसको मैंने बनाया था। कट कर ले बीच में से और खोल ले, थोड़ा सा सूखा आटा लगा ले क्योंकि इसके ऊपर साटा लगा हुआ है, और फिर इसको आपने थोड़ा सा बेल लेना है मीडियम थिकनेस पर। तो ये देखिए इतना बड़ा मैंने बेला है। बीचों बीच कट कर ले, फोल्ड कर ले इसको, थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और इसको फिर हम थोड़ा सा बेल लेंगे। इसके बाद हमने इसके इस तरह से स्क्वायर पीसेस कट कर लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया है वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाता। दो पीसेस ले लें और फिर इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा पानी लगाया है और जो मलाई हमने बनाई थी, filling बनाई थी, वो रख दें इस पर। रख कर इसको इस तरह से प्रेस कर लीजिए, देखिए अंदर की तरफ। तो बीच में filling है और साइड में जो लेयर्स है वो आप क्लियरली देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक दो स्क्वायर बनाए थे और बाकी के मैंने इस तरह से ट्रायंगल बनाए हैं। इसके ऊपर थोड़ा पानी लगा ले, बीचों बीच आप filling रख दें मावे की। इसको इस तरह से हल्का प्रेस कर ले क्योंकि पानी लगाया हुआ होता है और ऐसे अंदर दबा ले। तो सारे हम बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, आप चाहें तो थोड़े बड़े साइज़ के भी बना सकते हैं। फ्लेम मीडियम है, ऑयल मीडियम गर्म होना चाहिए, बहुत ठंडे ऑयल में लेयर्स खुल जाएंगे। इसके बाद मैंने फ्लेम मीडियम ही रखा था। दो से तीन मिनट बाद ही आपने चम्मच चलाना है। इसको पलट लें और अलट पलट के दोनों तरफ से गोल्डन कर लें। आप चाहें तो ओवन में भी बेक कर सकते हैं। एक सौ अस्सी डिग्री पे प्री हीट कर ले ओवन को। दस मिनट के बाद जब वो गर्म हो जाए तो अंदर ये khaja रख दें और उसको अच्छे से ब्राउन होने तक आप बेक कर लें। तकरीबन आधा घंटा लग जाएगा उसमें। तो ये देखिए फ्राई होके तैयार है। अब जो चाशनी मैंने शुरुआत में आपको बताई थी वो चाशनी थोड़ी ठंडी हो गई थी तो मैंने बस लूक वार्म कर ली है। आपने ध्यान रखना है उबाला नहीं लेना है वरना ये थिक हो जाएगी। इसके अंदर ये khaja ऐड कर ले और इसको अलट पलट के आपने इसके अंदर मूरने के लिए छोड़ देना है। गैस का फ्लेम ऑफ है, बस चाशनी थोड़ी सी लूक वार्म है और ये khaja गर्म है। कुछ सेकेंड्स ही मैंने डुबोया था, अलट पलट लिया है और इसका सारा जो लेयर्स है ना ये अंदर से चाशनी से भर गया है। तो अब मैं इसको इसी पर छोड़ दूंगी ताकि चाशनी पूरी इसमें ड्राई हो जाए। तकरीबन एक से दो घंटे के बाद हम इसको फिर डिश आउट करेंगे।
तो ये इतना मॉइस्ट होता है, बिल्कुल मुंह में घुल रहा था और अंदर की filling बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। kevera essence नहीं है तो इलायची पाउडर ऐड कर ले। मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर चाशनी में ऐड करा था। ये देखिए परफेक्ट puff khaja बन के तैयार है। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं तकरीबन हफ़्ता दस दिन। रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना मत भूलिएगा। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देखते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बगैर सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर मिलती हूँ एक और नई और ताज़ा recipe के साथ। Thank you so much, take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।